नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, अच्छी फिल्में देखना किसे पसंद नहीं है। अगर ऐसे में आपको लोगों के द्वारा दी गई रेटिंग से पता चल जाए कि कौन सी फिल्म कितनी अच्छी है तो फिर क्या बात हो। इस केस में IMDb rating पर थोड़ा विचार जरूर किया जा सकता है, जहां आम लोगों की वोटिंग पर फिल्मों को रेटिंग दी गई है, जहां आपको कंटेंट से रिच फिल्में देखने को मिलेंगी। एक हद तक इन रेटिंग के बिहाफ पर अच्छी फिल्मों की उम्मीद कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हाईएस्ट रेटेड टॉप 20 इंडियन फिल्मों की जानकारी देंगे। यहाँ डिस्क्लेमर ये है कि हर फिल्म को वोटिंग के आधार पर IMDb rating दी जाती है। किसी फिल्म को ज़्यादा वोटिंग मिलती है तो किसी को कम, इसलिए एक प्रॉपर सीक्वेंस में रखने के लिए वोटिंग और IMDb rating का एक एवरेज जरूरी है, जिसके चलते प्रॉपर जरूरी मानकों को ध्यान में रखकर IMDb India ने टॉप मूवीज की लिस्ट जारी करी है। यहाँ ये हो सकता है कि वीडियो में बताई गई रेटिंग एक्चुअल फिल्म की रेटिंग से अलग हो, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। बीसवें नंबर पर मूवी है jersey. ये एक तेलुगु भाषा की बनी स्पोर्ट ड्रामा फिल्म है, जिसे आपने अब तक तो देख ही लिया होगा। ये फिल्म यूट्यूब पर भी फ्री में अवेलेबल है। इस स्पोर्ट ड्रामा फिल्म ने लोगों को इमोशनल कर दिया था, स्पेशली nani ने सभी का दिल जीत लिया। फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। फिल्म के हिंदी रीमेक का ट्रेलर भी आ चुका है, जिसमें मेन लीड हीरो के तौर पर शाहिद कपूर नजर आने वाले हैं। उन्नीसवें नंबर की बात करें तो असुरन फेम डायरेक्टर वेट्री मारन ने 2015 में एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था visaranai. अगर आपने suriya की मूवी jai bhim देखी है तो डेफिनेटली ये फिल्म भी आपको बेहद पसंद आएगी। फिल्म को नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया है। फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है और आप इस फिल्म को किसी भी कीमत में मिस नहीं कर सकते। अट्ठारहवें नंबर पर भी एक तमिल फिल्म का ही नाम आता है। इस फिल्म का नाम है 96। ये पिछले कुछ समय में आई सबसे इमोशनल और साफ सुथरी रोमांटिक फिल्म रही। फिल्म में vijay sethupathi और त्रिशा कृष्णन ने अपनी एक्टिंग से फिल्म को अलग ही लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया। ये फिल्म यूट्यूब पर भी फ्री में अवेलेबल है और काफ़ी सारे लोगों की फेवरेट फिल्मों में गिनी जाती है। इस फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। सत्रहवें नंबर पर जगह बनाई है तमिल फिल्म soorarai pottru ने। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ कर दिखाना चाहते हैं तो ये फिल्म आपके लिए एक बड़ा मोटिवेशन साबित हो सकती है। फिल्म में suriya ने अपनी परफॉर्मेंस से लोगों का दिल जीत लिया। नेदुमारन का सपना कि कम पैसे में लोगों को हवाई जहाज की सैर कराना वाकई में लोगों के दिल को झंझोड़ देने वाला था। फिल्म को एक लाख से भी ज़्यादा लोगों की वोटिंग पर IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। सोलहवें नंबर पर जगह बनाई है मलयालम भाषा की एक sweet romantic drama film Home ने। ये फिल्म आज की जनरेशन को आईना दिखाने का काम करती है। साथ ही साथ उन फिल्म मेकर्स के मुंह पर करारा तमाचा है जो हमेशा अश्लीलता और नग्नता को परोसते हैं। एक मिडिल क्लास फैमिली के बीच लिखी गई ये फिल्म 2021 की मास्टरपीस फिल्म है।
इस फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। पंद्रहवें नंबर पर जगह बनाई है पाथर पंचाली नाम की एक बंगाली फिल्म ने। सत्यजीत रे के डायरेक्शन में बनी ये एक एपिक ड्रामा फिल्म है। ये कहानी है अपू और दुर्गा की, जिनके जीवन के संघर्ष के सफर को बखूबी पर्दे पर दिखाया गया है। तभी तो साल उन्नीस सौ उनसठ की फिल्म आज भी IMDb की टॉप 20 फिल्म में पंद्रहवें नंबर पर अपनी जगह बनाए हुए है। चौदहवें नंबर पर हम बात करने वाले हैं अनुराग कश्यप निर्देशित ब्लैक फ्राइडे की, स्टारिंग के के मेनन, इम्तियाज अली, जाकिर हुसैन और पवन मल्होत्रा। ये फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम ब्लास्ट के इर्द गिर्द लिखी गई है, जिसे पर्दे पर तो कुछ खास रिस्पांस नहीं मिला, लेकिन बाद में इस फिल्म की कल्ट फॉलोइंग हो चुकी है। आज इस फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है। तेरहवें पायदान पर जिस फिल्म को रखा गया है वो है मलयालम भाषा की कुंबलंगी नाइट्स, जहां फहद फाजिल की एफर्टलेस एक्टिंग देखने को मिलती है। ये कहानी है चार भाइयों की जो जर्जर स्थिति में साथ रहते हैं और कैसे आगे चलकर एक दूसरे का सहारा बनते हैं, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। फैमिली वैल्यूज़ को सिखलाती इस फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। बारहवें नंबर पर आज भी जो फिल्म अपनी जगह बनाए हुए है वो है kamal haasan साहब की साल उन्नीस सौ बानवे में रिलीज हुई थेवर मगन। kamal haasan और शिवाजी गणेशन की ये फिल्म पिता और पुत्र के रिश्ते के इर्द गिर्द लिखी गई है। ये एक कल्ट क्लासिक फिल्म है और आगे भी बनी रहेगी। इस फिल्म को IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। भारत की top IMDb rated movies में ग्यारहवें पायदान पर जगह बनाई है एक मराठी फिल्म ने। इस फिल्म का नाम है natsamrat, जिसमें नाना पाटेकर साहब नजर आए थे। ये फिल्म अपने समय तक की मराठी इंडस्ट्री की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म थी। बाद में सैराट फिल्म ने इस खिताब को अपने नाम कर लिया था। ये फिल्म दिग्गज थिएटर आर्टिस्ट गणपत रामचंद्रन यानी कि नाना पाटेकर के इर्द गिर्द लिखी गई थी। फिल्म में नाना पाटेकर की बेहतरीन एक्टिंग देखने को मिली और इस फिल्म को ढेरों अवार्ड भी मिले। IMDb पर इस फिल्म को 8.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। दसवें नंबर पर जगह बनाई है हाल में ही रिलीज हुई विक्की कौशल स्टारर sardar udham सिंह ने। ये फिल्म sardar udham सिंह की लाइफ पर बेस्ड है और इस फिल्म को रियलिटी के काफ़ी करीब रखने की कोशिश की गई है। फिल्म ने साबित कर दिया कि शांत तरीके से भी देशभक्ति दिखाई जा सकती है। जलियांवाले बाग के सीन्स ने लोगों को रुला कर रख दिया। फिल्म सफल रही और इस फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई। नौवें नंबर पर एक बंगाली फिल्म ने जगह बनाई है। फिल्म का नाम है अपर संसार। ये साल उन्नीस सौ उनसठ की फिल्म है और अभी तक टॉप में बनी हुई है। इस फिल्म को सत्यजीत रे ने डायरेक्ट किया था और ये फिल्म बंगाली नॉवेल अपरिचितों पर बेस्ड है। ये एक बेरोजगार युवक की कहानी है जो अपनी जिंदगी में सफलता पाने की जद्दोजहद में लगा रहता है। फिल्म को IMDb पर 8.5 की रेटिंग दी गई है। आठवें नंबर पर एक हिंदी फिल्म ने जगह बनाई है। ये फिल्म है अमोल पालेकर की गोलमाल। साल उन्नीस सौ उन्यासी की ये फिल्म आज भी इतना बूता रखती है कि आपको हंसा हंसा के पेट में दर्द कर दे। फिल्म की गिनती भारतीय सिनेमा की सर्वश्रेष्ठ कॉमेडी फिल्मों में होती है। IMDb पर इस फिल्म को 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। सातवें नंबर पर एक ऐसी फिल्म आती है जिसके इतने रीमेक बने कि लोग ओरिजिनल फिल्म को ही भूल गए। ये फिल्म है मलयालम भाषा में बनी मणिचित्रथाजू। साल उन्नीस की इस फिल्म को चंद्रमुखी, आपदा मित्रा और भूल भुलैया सरीखे कई रीमेक बने। ये अपने दौर की एक यूनिक फिल्म थी जिसको IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। छठवें नंबर पर भी मोहनलाल सर की फिल्म ने ही जगह बनाई है। फिल्म का नाम है किरीदन, जो कि साल उन्नीस में रिलीज हुई थी। बाप और बेटे के रिश्ते पर बेस्ड ये एक खूबसूरत फिल्म रही जिसने लोगों के दिलों को झंझोर के रख दिया। पिता तिलकन और मोहनलाल सर की परफॉर्मेंस लाजवाब रही। इस फिल्म को हिंदी में गर्दिश के नाम से बनाया गया है। फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। पांचवें नंबर पर जगह बनाई है एक तेलुगु फिल्म ने। इस फिल्म का नाम है सीओ कंचा पड़ले। ये फिल्म इसी गांव में बसे चार कपल की जिंदगी को फोकस में लेकर चलती है। फिल्म दिखाती है कि वहां की समस्याओं से लोगों की जिंदगी में क्या चेंजमेंट होता है। फिल्म को ऑडियंस से लेकर मेजॉरिटी क्रिटिक्स ने खूब तारीफ करी और इस फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। चौथे नंबर पर बाजी मारी है kamal haasan सर की मूवी anbe shivam ने। फिल्म में आर माधवन भी है। ये फिल्म दो विपरीत पर्सनैलिटीज की एक अनएक्सपेक्टेड जर्नी को फोकस में करके चलती है। एक्टिंग वाइज तो ये फिल्म कमाल है ही, इवन लाइफ को लेकर काफ़ी अच्छे मैसेज देती है। इस स्वीट सी कॉमेडी ड्रामा फिल्म को क्रिटिक्स और ऑडियंस दोनों ने पसंद किया और इस फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। दोस्तों अब बात करते हैं टॉप थ्री फिल्मों की। तीसरे नंबर पर जगह बनाया है 2018 की फिल्म परियेरुम पेरुमल ने, जो कि एक तमिल फिल्म है। ये फिल्म 2018 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में काथिर आनंदी और योगी बाबू नजर आए थे। ये फिल्म जातिवाद के इर्द गिर्द लिखी गई थी। फिल्म के रिलीज के साथ ही इस फिल्म को ढेरों अवार्ड मिले और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही। इस फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई थी। दोस्तों India की सेकंड हाईएस्ट रेटेड फिल्म है साल उन्नीस सौ सत्तासी की nayakan, स्टारिंग kamal haasan. दोस्तों टॉप रेटेड फिल्मों की बात करें तो सबसे ज्यादा kamal haasan सर की फिल्मों का ही जिक्र होता है। ये एक एपिक क्राइम फिल्म थी जिसने क्राइम जॉनर का ट्रेंड शुरू किया। इवन इंडियन सिनेमा की ये फिल्म एक लैंडमार्क फिल्म मानी जाती है। फिल्म को मणिरत्नम सर ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म के लिए kamal haasan को नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया। इस फिल्म को IMDb पर 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। दोस्तों अब बात करते हैं India की number one IMDb rated Indian film की। ये फिल्म भी तमिल इंडस्ट्री से बिलोंग करती है। दोस्तों इस फिल्म का नाम है jai bhim. jai bhim एक ऐसी मार्मिक फिल्म है जो सीधा दिल में उतरती है। फिल्म अपनी कहानी, स्क्रीन प्ले और एक्टिंग डिपार्टमेंट पर खरी उतरती है और फिल्म को लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। इस फिल्म में दलितों की दयनीय स्थिति को बखूबी दिखाया गया है। ये फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे के जस्टिस के चंद्रू की लाइफ पर बेस्ड थी। एक ज़रूरी मानक को ध्यान में रखते हुए इस फिल्म को IMDb पर 8.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। अगर हम इस फिल्म की सेपरेटली बात करें तो इस फिल्म को इतने ज़्यादा लोगों ने वोटिंग दिया है कि करंटली इस फिल्म की IMDb rating 9.5 हो चुकी है, जिसने वर्ल्ड की highest rated film Shawshank Redemption को भी पीछे छोड़ दिया है। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।